कौन थे ये मैं बताओ सर बोल एंपी गोड़ा इनके बारे में क्या जानते हैं गंलोर को बनाया बसाया इन्होंने इसके लिए बहुत कुछ किया है सर और तुम लोग क्या कर रहे हो उसे पिकार रहे हैं सर चलो शुरू हो जाओ अब बताओ ये कौन है इस पूरे मंडी और जिले के अन्न दाता थे ये सर मैं बताता हूँ ये विश्विश्वर जी थे तुम जानते हो इन्होंने क्या किया है अन्नवाडी बांध बनवाया था कई कार खाने लगवाए देश का नाम उचा करने के लिए बहुत बड़े बड चला शुरू हो जाओ ये कौन है जानता हूँ सर ये हमें फिल्मों में देखा है बहुत फिल्मस एक्टर है फिल्म देखने के बाद भी कहानी तुम लोगों के समझ में नहीं आई तो अब बताओ तुम लोग के साथ क्या करूँ आज आखरी बार समझा रहा हूँ अब भी सुधर जाओ कल जब तुम लोग मरोगे तो तुम लोगों का स्टेच्चू किसी ग्राउड में या किसी पार्क में लगा होना चाहिए आने वाली पीडियों के लिए एक मिसाल होना चाहिए ऐसा कुछ काम करो अगर नहीं सुधरे तो गए काम से बार बार बिवकूफों को समझाने के लिए गणेश के पास टाइम नहीं है कमिटमेंट में मैं सेंटिमेंट नहीं देखता हूँ वैसे तो मेरे नाम से ही तुम जैसो के पसीने छूट जाते हैं सर मारने से पहले हमें ये बास समझानी चाहिए थी ना मैंने भी यही सोचा था, लेकिन बता क्या करूँ, तुम लोग लातों के भूत हो, बातों से कभी नहीं मानोगे, फिर भी नेक्स टाइम, ट्राइ करूँगा। जान बचाईए, यही आपका फर्ज है। आपके एरिया में जितने ठेले हैं उसे कॉर्पोरेशन में रजिस्टर कीजिए, हर महिना यह कितना देंगे वो फिक्स कीजिए, तभी यह लोग सुकून से जी सकेंगे, इससे करप्शन भी कम हो जाएगा और सरकार का इंकम भी बढ़ जाएगा। हर एक स्कूल, कॉलेज और जहां लड़कियां काम करते हैं, चाहे वो प्राइवेट जगा हो या गवर्मेंट जगा हो, सब जगा सेक्यूरिटी का बंदबस है या नहीं, यह चेक करो। मैनेजमेंट से कहो कि वो रिपोर्ट डेते रहें, अगर किसी ने कुछ कहा या पूछा, तो कहो कि यह गणेश का ओर्डर है और यह कमपल्सरी है। गुद मॉर्लिंग सर्व यह फाइल किस ने दिया मुझे? Sir! Sir! Sachs, money, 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 sir. only, certainly, sir. Sir, good morning, sir! Salute, sir! Sorry sir, late हो गया, sir. तुम? तुम! मतलब मेरा नाम है ? बहु बलीлемों आपके लिए सिर्फ आपके लिए पर्सनली आपोइंट किया गया है, sir. पीए, पर्सनल असिस्टेंट, आपको हेल्प करने के लिए है, सूइट लिजे सर। लेट आयो, इसके लिए? नहीं सर, लास्ट विक मेरी शाधी होई थी, आज ही हनीमून से लटाओ, इसी खुशी में सर इतना ही क्यूँ, और लिजे ना? और किसलिए? एपसेंट होता रहे, तावन जैसी लिए सर। किसकी गैरंटी पर? अपनी गैरंटी पर सर, मुझे एक लड़का पैदा करना है, इसी गैरंटी पर सर। उसे लिखा पढ़ा के एक अच्छा डॉक्टर बनाना है सर। रिश्वत देना पड़ा सर। कितनी? मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि तुम्हारे पिता मजदुरी का काम किया करते थे, फिर इतना पैसा कहां से आया है, उधार लिया ना सर, किसकी गैरेंटी पर, तेरी शादी होगी इस गैरेंटी पर, सर, शादी से करजे का क्या लेना देना, सर, ससुराल वाले दहेश देते ह अच्छा, यह बता, अगर कोई सर फिरा तेरी बीवी को उठा कर ले जाएगा, तो क्या करेगा, दूसरी शादी कर लूँगा, सर, सर, वो नहीं तो दूसरी सही, वो कहते हैं न, तू नहीं तो तेरी बेहन, दूसरी वाली को अपने इशारे पर न चाने जैसा बनाऊंगा, नहीं मानी तो उसके इशारे पर मैं नाशता रहूँगा, सर, सर, उपर वाले ने जिन्दगी दिया है, तो खाने के लिए चारा भी तो देगा न, सर, छोड़िये न, सर, बाकी सब चलता रहा है, तो फिर चलो, एक छोटा सा केस है, निप्टा कराते हैं, I am ever ready, सर, बैंगलूर कॉलेज के लड़कियां जब कॉलेज से छूटती हैं, तो तुम सब लोग टी स्टॉल के पास खड़े होकर आवार्गी करते हो, वो अपनी इश्दत बचाने की कोशिश करते हैं, तो जबरदस्ती करते हो, उसके बाद, जब पुलिस वाले तुम्हें ढूंडते ढूंडते आते हैं, तो तुम जान बचा कर भाग जाते हो, किसी बिल्डिंग के उपर से जम करने की कोशिश करते हो, और हम लोग तुम्हें शूट कर देते हैं, तब तुम लोग मा कहकर नीचे गिरते हो, अरे ये तुम लोगों के पास एक मिनट का टाइम है, उसके अंदर तुम लोग ये हतकड़ी पैन के चुपचाप गाड़ी में बैठोगे, तो सेफली लॉक अप पहुंच जाओगे, तुम्हारे बाल बच्चे आकर तुम्हें देखकर, खाना देखकर, खुशी-खुशी घर जाए देखकर, सोच लो क्या करना है, यार टाइम स्टार्ट्स, नाउ। यह क्या सर टकोरी लोगों ने आपके बाद मान ली सिर्फ यही नहीं अच्छे अच्छों का भी यही आल होता है कुछ लोग तो मेरा नाम सुनते घबराते हैं यही है इस वर्दी का पावर यस सर सर सेफ एक छोटी से रिक्वेस्ट है सर जब कभी किसी का इंकाउंटर करना होना तो मुझे कुछ देर पहले बता देना सर क्यों चुट्टी के अरजी ले लूँगा सर यहां बाहु बेली के सारे जिने वाले बहुत सी फैमली है सर इसलिए प्लीज प्लीज मेरी खाते सर हम देखते हैं थांक्यू सर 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 नो प्रॉब्लम सर इसलिए रहने के वज़ा से मुझे बार बार छुटी मिलती रह किये सर ए तेरे सीनियर गनेश का दिमाग दिनों दिन सातवे असमान पे चड़ रहा है वो कोई देश सुधारने वाला महात्मा गांधी है ऐसा इस शहर में कई आये और गये लेकिन यहां ठीके रहने वाले हमारे भाई को वह नहीं जानता तुम लोगों को यहां काम पे किसलिए र प्रदेर बैठा दे थे कंपलेंट में उसका नाम बदल दे और उसको जल्दी से बाहर ले किया चल अरे खड़ा खड़ा क्या देख रहा है जा जा के बाहर ले क्या रहे खजूर मिटा देना चाहिए ए गनेश ए चिला मत यहाँ सभी लोग मेरा नाम जानते हैं हमारे बोस्ट परताब काली को तू जानता नहीं है वो जो भी हो मुझे उससे क्या वो क्या चीज़े उसका बाप भी आया ना तो भी उसको नहीं छोड़ूँगा डायलोग अच्छे से सुन ल देख लूँगा तुम लोग को अच्छा अरे बापने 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 बाप अरे यह क्या कर रहे हो बाली पंक्चर निकाल के गाड़ी चलाने के बज़ए धक्का मार के ला रहे हो इससे कौन चलाएगा सर लालस में आकर इससे स्टार्ट करके बैट कर आता गिर पर जाता हाथ पर तूट जाती तो जिंदीगी स्क्राइब हो जाती सर सर मेरी अभी बिशादी हुई है धक्का मार के अपने परिवार को चलाना चला रहे है चलो हट जो बैठिए न सर अराम करो अराम करना मतलब अज़स्ट करना सर सर मैं उपर से एक्सपोर्ट को आँ सर जब से धर हुआ हुआ है